क्लास ट्वेल्थ मेंच से चेप्टर टू प्रशनवाली दो दसंदो दो को कोश्चन नूंबर पांच वाहें बहुत ही मोस्ट इंपोटेंट कोश्चन है यह बोर्ड नहां सकता है तो इसको अच्छे ज्यान से रेतना और बहुत ही इजी कोश्चन है तो यहाँ पर देखिए 10 inverse root 1 plus x square minus 1 upon x है x बराबर नहीं है 0 अब यहाँ पर हम इसको हल करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले क्या कंट है आपको x बराबर 10 theta मानना है अब theta का मान निकालेंगे तो यहाँ क्या हो जागा 10 inverse x यह x इदार आ गया 10 इदार आ गया तो inverse में हो गया theta क्या हो गया 10 inverse x अब यहाँ पर आप देखिए एक से बराबर माना है हमने 10 theta तो मान रखेंगे 10 inverse root 1 plus x की जगा पर 10 theta तो 10 square theta हो गया है minus 1 ऐसा का ऐसा अब उन में x की जगा पर क्या मानना हमने 10 theta तो 10 theta यह यहाँ पर x square था इसलिए हमने 10 का square गया 10 square theta कर दिया इसको यहाँ पर इसके बाद आप देखिए 10 inverse यह जो होगा हमारा x सुद्र से बनेगा root 1 plus 10 square theta होगा 6 theta तो यहाँ पर देख लीजे आप 1 plus 10 square theta बराबर shape square theta होता है तो यह इससे वर्ड इधर आए है वर्ड तो यह हो जागा shape theta बराबर root 1 plus 10 square theta यह यहाँ पर यह सुद्रा आप बयाद होगा तो इसससे बना दो गया आप यह अब इसकी जगह पर shape theta रख सकते हम तो यह हो गया यहाँ पर shape theta minus 1 as it is और 10 theta की SI अब इसके बाद क्या करेंगे shape theta को हम लिख सकते है one upon cos theta shape theta क्या लिख सकते है one upon cos theta तो हम लिख देंगे यहाँ पर one upon cos theta minus 1 as it is अब 10 theta क्या लिख सकते हम 10 theta को लिख सकते है sin theta upon cos theta तो यहाँ लिखेंगे sin theta upon cos theta अब यह 10 theta को इसा लिख देंगे 1 minus cos theta यहाँ पर 10 inverse है अब अपन में आएगा cos theta upon sin theta upon cos theta as it is तो यह लिख सकते हम यहाँ पर यहाँ पर देखना यह यहाँ पर देखिया तो क्या लिखेंगे हम 10 inverse 1 minus cos theta को हम लिख सकते हैं 2 sin square theta by 2 यह आपको सुत्रे आदेना चाहिए और sin theta को लिख सकते हम 2 sin theta by 2 cos theta by 2 हम यह लिख सकते हैं यहाँ पर देखिये आप सुत्र 1 minus cos theta को हम लिख सकते हैं 2 sin square theta by 2 और यहाँ पर देखिये sin theta को जिख सकते हम यह तो sin 2 theta का सुत्र होता है sin 2 theta का सुत्र होता है 2 sin theta cos theta तो यहाँ पर क्या है sin theta है तो sin theta को हम इसे जिख सकते हैं 2 sin theta cos theta अब 1 sin theta से sin theta जाया तो क्या बचागा यहाँ पर 2 से 2 और 1 sin theta से sin theta गया तो यहाँ पर बच गया हमारा 10 inverse क्या बचा sin theta upon 2 upon cos theta upon 2 अब इसके बाद यहाँ पर देखिया 10 inverse यह बन गया हमारा 10 theta by 2 अब 10 inverse से 10 हट जाएगा तो हमारा क्या बन जाएगा theta by 2 और theta का मान क्या है 10 inverse तो हम दिखते के 1 upon 2 10 inverse x यह हमारा इसको हल करेंगे हमका क्या आएगा 1 upon 2 10 inverse x यह यह जाएगा